सेक्स संबंधी परेशयनियों को चुमंतर कर देंगी है दाल यह रामबन दाल है और इसका आप सेवन करते हैं तो बहुत अच्छा फायदा आपको आपके सेक्स लाइफ में मिलेगा तो आएए मेरा नाम है डॉक्टर दीपर कड़कर मैं मनुविकार सेक्स रोग संब्मोहन त सपुस्य नाम हम परेकी जाते हैं तो डाल मकहनी करके बहुत चाऑ से बुलाते बहुता स्पहसिल्झ धाने तो दाल ममैकनी करके किश कुछ नाम मिलती है न बहुत पॉपिलर है कुछ न ह हमारे यह कि और दाल बहुत एक बनते तारन कि यास्टा मंतरम गताबीत टेस्तिक्त उसको बोला जाता है काली दाल का तड़का या मसाला आप फराए करकी भी आप ले सकते हैं तो यह काली दाल ब्लेक ग्राम तो यह बहुत ही हाई प्रोटीन है इसमें कैलिशियम है आयन सोडियम पोटेशियम विटामीन C, फाइबर विटामिन बी मैगनेशियम जिंक इत्य दी सभी इसमें है वैसी यह दाल जो है नो वहत हीवी है और ठंड के काल में यह लोग ज्यादा प्रिफर करते हैं तो यह मतलब पाच्चन में भी है यह और वो पावर भी बढ़ाती है यह दाल जो है वो टेस्टोसिरन लेव पड़ाती है और शुकृराणू है तो स्पर्म कांड बढ़ाती और की कवालिटी जो है वो बढ़ाती है ब्लैक डाल माकी नाल खाने से कामुत तेजहना होती है सेक्स पौवर बढ़ती है सेक्स की इच्छा बढ़ती है और इसक्ष्ण मतलब जो लेंग के कठोटा नहीं आ काली दाल खाते रहते तब उसके साथ में मतलब जो होटल में जाते हैं तो माक की दाल तो वो चाव सी बुलाते हैं मैंने काफी जगह देखा हुआ है तो लोग बोलते हैं कि ने अभी शराब तो पी नहीं है फिर एक बीर ला विसके ला तो भी लेंगे सिगरेट भी पीएंगे तो यह सब है नहीं सेख के लिए सब प्राबलेंटिक है कि बिशार जो एस है एक है शुगर एस बसलब चीनी तुसरा सीगरेट का एस एक्चिली मतलब हो सिगारेट का सी मलमें सिगरेट का एस बोल रहा हूं तीसरा एससे स्ट्रेस लिए और चाओं सा काली दाल के साथ में तो प्रॉब्लिम हो सकता और यह फाइडेमन होंगा नहीं आपकी तो इसे करती है कब्स को ठीक करने मनदद करती है तो जादा खाने का नहीं है, गम मातरा में खा सकते हैं, फिर अब लोग पूछते की खाना कैसे है ये, तो जैसा मैंने बता है कि आप माकी दाल करके, मतलब उसका दाल तड़का या मसाला फ्राह है, या दाल मखनी करके ले सकते हैं, मगर आपको दवाई करके लेना है, तो फिर से बोल रहा हूँ, लसुन और हिंका तड़का, काली उड़त की दाल को देने का है, मतलब ये मा की दाल को देने का है, लसुन और हिंका तड़का, और ये कटोरी आप लेते हैं, तो हर हपते में दो बार तो बहुत अच्छा है, ये छे हपते आप लेलो, आपको बहुत दिखेंगा लसुन और हिंका तड़का जो है वह इस गाय के घी में आप करते हैं तो बहुत ही अच्छा है गाय के घी में आप करते हैं तो बहुत ही पेस्ट तो लसुन और हिंका तड़का गाय के घी में करना है और वह तड़का काली दाल को लगाना है और हफ्ते में दो बार एक कटोरी आप काली ओड़त दाल लेना है वह उसको मसला डाल सकते और अच्छा मतलब ले सकते उसको काफी टेसटी बना की आप ले सकते हैं इसके अलावा प्लस एक चमच गाय का घी घाय का घी होना मगर और एक चोटा चमच शुगर चीनी उसमें चोटा चमच शुगर लेते हैं तो यह उसके साथ में दिया तो बस बहुती फाइदे मन होंगा ताब यह लेते इसका सेबन करते हैं स्ट्रेस कम करते हैं तनाव कम उसके लिए मेडिटेशन हिपनोसिस रेगुलर एक्जरसाइजस कम से कम चालीस मिनित तक दोड़ना शराब सिग्रेट का सेवन बन चीनी जो मैंने चोटी चोटा से मुझ बोला वस उतनी बाकि शुगर वैसी बन मिठा बन शाटार घंटी की नी अपने पार्टनर के साथ में अच्छे रिष्टे यह सब करते हैं तो डिफिनिटली आपका सेक्स लाइब बहुत ज्यादा भेहत्रिन हो जाएगा अब आपका सेक्स लाइब अच्छा एंज्वाय कर सकेंगे यह आपको अच्छा लगा तो लोगों को शेर करो चैनल को सब् अपका सेक्स लाइब तो जरूब में अच्छा पार्टनर के लग्सा आपका सेक्स लाइब यह आपका सेक्स लाइब अच्छा कर दो